नमस्कार, हिमाचल दिवस पर देव भूमी के सभी लोगों को हारदेग शुब कामनाएं ये बहुत सुखत संयोग है कि देश की आजहादी के पचतरवे वर्ष में हिमाचल प्रदेश भी अपना पचतरवा स्थापना दिवस मना रहा है आजहादी के अमरत महोत्सों में हिमाचल प्रदेश में विकास का अमरत हर प्रदेश वासी तक निरंतर पहुचता रहे इसके लिए हम सभी के प्रयास जारी है हिमाचल के लिए अटल जी ने कभी लिखा था बर्फ धकी परवत मालाएं नदिया जरने जंगल किनरियों का देश देवता डोले पल पल सवभाग्य से मुझे भी प्रकृती के अनमोल उपहाड मानविय सामर्थ की पराकाष्ठा और पत्थर को चीर कर अपना भाग्य बनाने वाले हिमाचल वासियों के बीच रहने का उनके दर्शन करने का बार बार आउसर मिला है साथियों 1948 में जब हिमाचल परदेश का गठन हुआ था तहब पहाड जितनी चुनोतियां सामने थी चोटा पहाड़ी परदेश होने के कारण मुश्किल परिस्तितियों और चुनोति पुर्ण भुगोल के चलते संभावनाओं के बजाए आशंकाय अधिक थी लेकिन हिमाचल के महनतकश इमानदार और कर्मठ लोगों ने इस चुनोति को अवसर में बदल दिया बागवानी, पावर सलप्रस राज, साक्षरतादर, गाउं गाउं तक सडक सुवीधा, घर गर पाड़ी और बिजली की सुवीधा जैसे अनेक मानक इस पाड़ी राज़ी की प्रगति को दिखाते हैं बीते साथ आट सालों में केंद्र सरकार्त का निरंतर प्रयास रहा है कि हिमाचल के सामर्थ को वहां की सुवीधाओं को और बहतर बनाये जाए हमारे युवा साथ ही हिमाचल के जनप्रिय मुख्यमंत्री जैराम जी के साथ मिलकर ग्रामीड सरकों हाइवे के चौडी करन रेल्वे नेटकवर्क का विस्तार इसका जो बीड़ा डबल इंजिन की सरकार ने उठाया है उसके परिणाम अब दिखने लगे हैं जैसे जैसे कनेक्टिविटी बहतर हो रही हैं वैसे वैसे हिमाचल का टुरिजम नए ख्षेत्रों नए अंचलों में प्रवेश कर रहा है हर नए अक्षेत्र परियटकों के लिए प्रकृति संस्कृति और एडवेंचर के नए अनुभव लेकर आ रहा है और स्थानिय लोगों के लिए रोजगार स्वरोजगार की अनंत संभावनाओं के द्वार खोल रहा है स्वास्त सुविधाओं को जिस प्रकार सुधारा जा रहा है उसका परिणाम कोरोणा के तेज तिकाकरण के रुप में हमें दिखा है साथियों हिमाचल में जितनी संभावना हैं उनको पूरी तरह से सामने आने वाले और सामने लाने के लिए अब हमें तेजी से काम करना है आने वाले पचीस वर्ष में हिमाचल की स्थापना और देश की आधादी के सो वर्ष पूरे होने वाले हैं ये हमारे लिए नए संकल्पों का अमरित काल है इस कालखन में हमें हिमाचल को टूरिजम, उच्च सिक्षा, रिसर्च, आईटी, बायो टेक्नलोजी, फूड प्रोसेसिंग और नेचरल फार्मिंग जैसे क्षेत्रों में और तेजी से आगे ले जाना है इस साल के बजट में गोशीत वाइबरेंट विले स्कीम और परवत माला योजना से भी हिमाचल प्रदेश को बहुत लाब होगा ये योजना है हिमाचल प्रदेश में दूर सुदूर में कनेक्टिविटी भी बढ़ाएगी तुरिजम को बढ़ावा देगी और रोजगार के नए आउसर भी पैदा करेगी हमें हिमाचल की हर्याली का विस्तार करना है जंगलों को अधिक सम्रिद्ध करना है सौय चालायों को लेकर हुआ बहतरिन काम अब स्वच्चता के दूसरे पैमानों को भी प्रोट्साहित करें इसके लिए जन्भागीदारी को और बढ़ाना होगा साथियों केंद्र की कल्यानकारी योजनाओं को जैराम जी की सरकार और उनकी पुरी टीम ने बहुत विस्तार दिया है विशेस्तुरुप से सामाजिक सुरक्षा के मामले में हिमाचल में प्रसंसनिय काम हो रहा है इमामदार नेतरुत्व, शांति प्रिय बातावरण, देवी देवताओं का आशिरवात और परिश्रम की पराकास्टा करने वाले हिमाचल के लोग ये सब और तुल्निय है हिमाचल के पास तेज विकास के लिए जरूरी हर चीज मोजूद है सम्रद और ससक्त भारत के निर्माण में हिमाचल अपने योगदान का निरंतर विस्तार करता रहे यही मेरी शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद